अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Chicken Bread Pockets, जो बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं फ्रेंड्स और बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह करके। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने गैस पर एक पैन रख लिया है जिसमें डाल लेंगे हम दो चम्मच तेल। अब इसमें डाल लेंगे आधी छोटी चम्मच यहाँ पर adrak Lassen का पेस्ट डाल लेंगे और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए adrak Lassen अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें डाल लेंगे हम यहाँ पर, मैंने 250 ग्राम यहाँ पर पाव किलो Chicken ले लिया है, बोनलेस Chicken, वो डाल लेंगे हम इसमें। आप चाहे तो बोन के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन बाद में आपको इसकी हड्डी अलग करनी होगी। तो देखिए इसको हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए इसका कलर चेंज होने तक भून लेंगे हम यहाँ पर। तो देखिए अच्छे से गोश्त को हमने फ्राई कर लिया है, एक मिनट के लिए कलर अच्छे से चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें डाल लेंगे यहाँ पर आधी चम्मच यहाँ पर नमक डाल लेंगे, तो अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। अब डाल लेंगे हम यहाँ पर आधी चम्मच lal mirch powder डाल लेंगे इसमें, और आधी छोटी चम्मच इसमें डाल लेंगे हम रेड chilli flakes, और आधी चम्मच इसमें डाल लेंगे हम यहाँ पर zeera powder. तो ये मसाले डालने के बाद सारे मसालों को हमने गोश्त में अच्छे से मिक्स कर लेना है यहाँ पर Chicken में। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे एक गिलास पानी। तो आप Chicken कितने पानी में गलता है आप वो हिसाब से पानी यहाँ पर डाल सकते हैं। तो देखिए पानी डाल लिया है हमने। अब इसको ढककर अच्छे से Chicken गलने तक हम इसको बीच बीच में मिलाते हुए पका लेंगे। और देखिए इस तरीके से मैश करते हुए हमने Chicken को पका लिया है, अच्छे से सारा Chicken गल गया है हमारा यहाँ पर, और हमने इसको अच्छे से इस तरीके से मैश कर लिया है फ्रेंड्स। तो देखिए मैश करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक प्याज को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है, और एक Shimla mirch लेकर इस तरीके से लंबाई में कट कर लिया है प्याज को और Shimla mirch को। तो ये डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए प्याज और Shimla mirch अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे एक tamatar ले लिया है मैंने, जिसके बीज निकल कर लंबाई में कट कर लिया है, तो ये डाल लेंगे। तो tamatar को हम बाद में डालेंगे फ्रेंड्स, ताकि ये सॉफ्ट ना हो। तो हमें यहाँ पर सब्जियों को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। अब इसमें डाल लेंगे हम आधा चम्मच soya sauce डाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर सब्जियाँ जो है अच्छे से क्रंची रहने चाहिए, तो हम इसको सिर्फ एक मिनट के लिए पकाएंगे। सब्जियाँ डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर कर पका लेंगे और इसका फ्लेम को बंद कर लेंगे और इसको यहाँ पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने ले ली है आठ से दस ब्रेड के स्लाइसेस ले ली है हमने। तो देखिए सबसे पहले हम दो ब्रेड के स्लाइस लेंगे और इसको एक के ऊपर एक इस तरीके से रख देंगे। और यहाँ पर हमने इसको अच्छे से इस तरीके से बेलना है फ्रेंड्स, अच्छे से दबाते हुए इसको बेलना है एक के ऊपर एक रख कर, ताकि ये आपस में दोनों ब्रेड अच्छे से चिपक जाएंगे फ्रेंड्स इस तरीके से बेलने से। तो देखिए यहाँ पर इसको मैंने अच्छे से बेल लिया है। अब एक चाकू के ज़रिए से यहाँ पर इस तरीके से इसके कॉर्नर्स कट कर लेंगे एक चाकू लेकर। तो देखिए अच्छे से इसको हम स्क्वायर शेप में कट करेंगे ब्रेड को। तो देखिए अच्छे से हमने इसको यहाँ पर कट कर लिया है। अब देखिए अब हम इसको अच्छे से कट करने के बाद प्रेस कर लेंगे। जो साइड में टुकड़े जो बच गए हैं, जो टुकड़े निकल गए हैं, वो भी अच्छे से प्रेस हो जाएंगे इस तरीके से प्रेस करने से। अब हम इसको अच्छे से यहाँ पर प्रेस कर लेंगे और यहाँ पर इस, इस तरीके से रेडी कर लेंगे। अब जो साइड्स के निकले हैं उसका हम ब्रेड क्रम्स बनाकर रख सकते हैं फ्रेंड्स, ये भी वेस्ट नहीं होगा। तो देखिए दूसरा भी हम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर हम सारे इसी तरीके से यहाँ पर बनाकर रेडी कर लेंगे फ्रेंड्स।
तो देखिए इस तरीके से कट कर लेंगे और प्रेस कर लेंगे। तो देखिए सारे हमने यहाँ पर इसी तरीके से बना कर रेडी कर लिए हैं। अब एक प्लेट ले लिया है हमने, जिसमें डाल लेंगे हम दो अंडे। तो देखिए यहाँ पर दो अंडे डाल लिए हमने, इसको अच्छे से फेंट लेंगे हम यहाँ पर। तो अंडों को यहाँ पर हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, एक प्लेट में मैंने यहाँ पर ब्रेड क्रम्स ले लिए हैं और यहाँ पर इसको साइड में रख लेंगे। अब एक ब्रेड का स्लाइस ले लेंगे और अंडे में इसको डिप कर लेंगे हम यहाँ पर। अंडे में डिप कर कर अब हमने जो ब्रेड क्रम्स ले लिया है उसमें डाल देंगे इसको और अच्छे से ब्रेड क्रम्स पूरा अच्छे से इसके ऊपर से कोट कर लेंगे। तो अच्छे से कोट हो जाना चाहिए सारा ब्रेड क्रम इसके ऊपर से। हम इसको अच्छे से लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से लगा लिया है। अब दूसरा भी यहाँ पर इसी तरीके से लगा लेंगे और सारे हमने इसी तरीके से यहाँ पर लगा कर रेडी कर लेना है। तो देखिए दूसरा भी हमने इसी तरीके से अच्छे से लगा लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सारे हमने इसी तरीके से लगा कर रेडी कर लिए हैं। अब गैस पर कढ़ाई पर मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था, तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब जो हमने ब्रेड के रेडी कर लिए हैं स्लाइसेस, वो सारे इसमें डाल लेंगे और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे, पलटते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जब ये फ्राई होते रहेंगे तब देख सकते हैं आप अच्छे से ये फूल जाएंगे, इस तरीके से फूल जाएंगे, क्योंकि हमने इसको आपस में दो ब्रेड चिपकाई है तो जो बीच में एयर आता है वो एयर से ये अच्छे से इस तरीके से फूल जाएंगे। तो देख सकते हैं आप अच्छे से ये ब्राउन हो गए हैं, अच्छे से फ्राई हो गए हैं, क्रिस्पी फ्राई हो गए हैं। तो इस तरीके से आप फ्राई करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे फ्रेंड्स। ये यहाँ पर हमारे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी फ्राई बनकर रेडी है। तो सारे ब्रेड के पीसेस को मैंने इसी तरीके से कर कर फ्राई कर लिया है। अब इसको प्लेट में निकाल लिया है मैंने। तो देखिए अब एक बॉल ले लिया है, इसमें डाल लेंगे हम दो बड़े चम्मच mayonnaise डाल लेंगे इसमें। तो यहाँ पर मैं इसका एक सॉस रेडी कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए आधी छोटी चम्मच, बिल्कुल थोड़ा सा दो चुटकी जितना नमक डाल लेंगे, बिल्कुल थोड़ी सी यहाँ पर kali mirch डाल लेंगे और एक चम्मच tomato ketchup डाल लेंगे और एक चम्मच यहाँ पर रेड chilli sauce डाल लेंगे। और यहाँ पर नींबू लिया है मैंने, बिल्कुल दो खतरे या तीन खतरे कुछ ड्रॉप्स हम नींबू के डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बिना क्रीम के हमारा क्रीमी अच्छे से सॉस बनकर रेडी है। अब जो यहाँ पर हमने ब्रेड को फ्राई कर लिया था वो ब्रेड ले लेंगे और इस तरीके से इसको हम कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कट कर लिया है, आप देख सकते हैं इसका एयर आने से इसमें अच्छे से हमारा यहाँ पर ब्रेड का पॉकेट बनकर रेडी है। इस तरीके से कट कर लेंगे और यहाँ पर जो हमने क्रीमी सॉस बनाकर रेडी कर लिया है वो सॉस हम इसके अंदर इस तरीके से लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा ये सॉस बनाकर इस तरीके से लगाने से बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं ये। अब यहाँ पर रख लेंगे हम एक सलाद का पत्ता रख लेंगे इसके अंदर और यहाँ पर जो हमने Chicken बना लिया था वो अच्छे से ठंडा हो गया है, वो Chicken इसमें डाल लेंगे। तो जितना आएगा उतना हम इसमें डाल लेंगे यहाँ पर Chicken. और इसके ऊपर से फिर से हमने जो क्रीमी सॉस बना लिया है वो डाल लेंगे इसमें। तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं फ्रेंड्स और बच्चों को तो इतना पसंद आएंगे ये, बच्चों को बड़ों को सभी को बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। आप इस तरह से ज़रूर बनाइए। तो देखिए दूसरा भी हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे और सारे बनाकर हम यहाँ पर इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए आप इसको ब्रेड को इस तरीके से कट कर लीजिए, आसानी से इसकी पॉकेट निकल जाएगी यहाँ पर। तो हम सारे यहाँ पर इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, सारे हमने यहाँ पर इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लिए हैं फ्रेंड्स, और यहाँ पर हमारा बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार Chicken मलाई पॉकेट बनकर रेडी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स मेरे इस तरीके से, और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।